गुड बॉर्निक स्टुडेंट रक्षे बारा फिजिक्स बहुत इविग्यान की ओनलाइन क्लासिज में आपका स्वागत है हम पढ़ रहे थे चैप्टर फर्स्ट इलेक्ट्र स्टेटिक्स जिसके अपने अबिज़े चोबदा भाग पढ़े हैं आज का भाग नमबर रहेगा पंद्रा और आज का अपना जो टोपिक है वो है विदुद फलक्स जिसको अपने रिप्रजेंट करें किसे फाई से ये जो साइन इसको अपने बोलेंगे फाई तो विदुद फलक्स से पहले दो पॉइंट आए हुए हैं एक तो आया विदुद छेतर और एक आया विदुद बल रेखाएं विदुद छेतर क्या होता है किसी आवेश के चारों और का वैशेतर जहां तक वह बल का अन्भो करता है किसी आवेश के चारों और का वैश चेतर जहां तक वह बल कानभो करेगा क्या क्या लाएगा विदुचेतर उसके बाद में अपने पड़ा विदुद बल रेखाएं वह कालपनिक बंदपत जिसमें कांग धन आवेश या प्रिक्षन आवेश चलता है या चलने का प्रियास करता है क्या क्यलाएगा विदुद बल रेखा अब जो विदुचेतर है उसको अपने समरूपी विदुचेतर को इस परकार से रिपरजेंट कर सकते हैं सेधी बल रेखाओं के द्वारा ये बल रेखाएं है जिनकी डारेक्षन क्या है बाएसे दाइयोर ये विदुचेतर है विदुचेतर को अपने किसे रिपरजेंट करेंगे इस अदिस अब जो विदुद फ्लक्स है वो इसकी बेस पर है विदुद फ्लक्स क्या होता है इस विदुचेतर में जैसे मालो कोई परश्ट रख दिया आपने तो इस बोल में से बहुत सारी यानि इस प्रस्ट में से बहुत सारी बल रेखाई निकलेगी इन बल रेखाऊं की संख्या को ही विदुत फ्लक्स कहते हैं विदुत फ्लक्स को अपने किसे रिपरजेंट करेंगे फाई से तो बिल्कुल आसान सी परिबासा है विदुद छेतर में इस दित किसी प्रस्ट के लवत गुजरने वाली विदुद बल रेखाओं की संख्या को ही विदुद फ्लक्स कहते हैं इसको अपने डाइग्राम के धार पर इस परकार से रिप्रजेंट कर सकते हैं जैसे माह लेते हैं ये अपने पास एक परश्ट है इस परकार से ये वाला जो पारट है इसको अपने गहरा बनाना है क्योंकि अपने साइड में है और ये थोड़ा दूर है ये विदुद छेतर है इस अडिस यहाँ पर जो विदुद छेतर में अपने प्रश्ट को रखा है इसमें से बल रेखा ही निकल रही है जैसे मैंने बोल ली और बहुत सारी बल रेखा निकल रही है इन बल रेखाओं की संख्या को ये अपने क्या बोलेंगे विदुद फलक्स यदि मालो इस प्रश्ट को अपने गुमा दे इस प्रकार से गुमा दे तो यहाँ पर जो विदुद छेतर का अपनी ये जो अलपांस लिया है प्रश्ट लिया है इस पूरे प्रश्ट का एक छोटा सा पोइंट ले रहे है अपने बिंदु ले रहे है और इस प्रष्ट का जो अलपास होगा वो होगा D A S A 9 E S A 10 और D A S A 10 के बीच अफने कॉण मा लेते हैं, क्या है? फी टा है E S A 10 और D A S A 10 के बीच का कॉण कितना है? फी टा है इस दाइग्राम का अफने यह से भिणा सकते हैं जैसे मालो ये प्रश्टा इसको मैंने इस प्रकार से गुमा दिया ये से गुम गया ये वोई सेम पार्ट है जो अपनी तरफ है इस प्रकार से ये आ गया E सदीस और दूसरा है D सदीस इन दोनों की 20 का जो कोण है वो कितना है ठीटा है तो एक प्रिवासात ये बनेगी कि विद्धु छेतर में इस दित किसी प्रश्ट के लंवत गुजरने वाली विद्ध बल रेखाओं की संख्या को ही विद्ध लक्स कहते है या विद्धु छेतर की तीवरता E सदीस और प्रश्ट के छेतरफल सदीस की अलपांस छेतरफल जो सदीस है उसका अपने एक छोटा सा पार्ट लिया है D का मतलब है अलपांस यानि छोटा सा भाग जैसी ये चोक है बहुत छोटे-छोटे कणों से मिलकर बना हुआ है तो इसका एक छोटा सा जोकण होगा उसको अपने क्या बोलेंगी तो फूर्मुला क्या बनेगा फलक्स को अपने किसे लिख रहे हैं फाई से पर sırft का अलपांस क्या है Ds है अलपांस की रूप में है तो D5 इस कलटोपण लिख सकते हैं E सदीस Dotal Ds अडीस D5 का मतलब की फलक्स का क्या है और अलपांस क्या का थे फ्लक्स अब अपने क्या करी अपने थे सिर्फ इस पोईंट के लिए लिए है अगर अपने संपूर्ण प्रस्ट के लिए फलक्स का मान निकालना हूँ तो अपने क्या करने पड़ेगा इस समेकरण एक नमर का अपने को integration करना पड़ेगा और यिस समाकलों का अपने बोलेंगे संपूर्ण प्रस्ट का समाकलन close integration यानि इस पूरे प्रष्ट के लिए अपने को समाकलन करना है तो यह आजाएगा पूरे प्रष्ट के लिए समाकलन आएगा जिसको अपने इसे लिखेंगे close integration यह जो sign है, यह वाला sign यह समाकलन है जैसे अपने इसे round लगा देंगे तो यह बन जाएगा संपूर्ण प्रस्ट का समाकलग, यानि close integration, तो यह आजाएगा close integration d5 is equal to close integration s e sadis dot ds sadis, अब अपने यहाँ पर s क्यों लगाया है, क्योंकि पूरी surface के लिए अपने क्या किया है, phi का मान निकाला है, तो d5 का अपने integration करेंगे, तो यह आजाएगा phi, और phi is equal to close integration s e sadis dot ds sadis, यह आगया समीकर नमबर, दो नमबर, जो समीकर नमबर एक नमबर है, वो भी विदुद फलक्स का वियंजिक है, समीकर नमबर दो है, वो भी क्या है, विदुद फलक्स का वियंजिक है, लेकिन दोनों में अंतर है, यह जो फलक्स है, यह एक अलपांस के लि कोजेंटीरेशन यह अगर अपने सदिश अटाएं तो यह आएगा E, D, S,番 आदीस गुणनफल क्या होता है, दो सदिश राशियों का अदीस गुणनफल, उन दोनों सदिशों के परिमान, E, S,番 अधिस का परिमान क्या है E, ब्राबर close integration S, E सदीस, दो D सदीस, इसकल टो इसको अपने क्या लेखेंगे, E D S कोस थिटा, अब देखों, इसकल टो इसकल टो इसकल टो, अगर कौन थिटा है, तो यहाँ पर थिटा ले लेगे, अब थिटा का माल अपने माल लेते हैं, कि जीरू है, E सदीस, ओडिसकल टो इ इंटिग्रेशन EDS, cos 0 degree, जो कि हम जानते हैं, cos 0 का मान कितना होगा, एक तो यह आजाएगा, 5 is equal to close integration S, EDS, cos 0 का मान कितना है, एक से बुणा करेंगे, यह आएगा, अब E यह आपर क्या है, intensity of electric field, विदु छेतर की तीवरता है, और विदु छेतर की तीवरता का मान हमेशा निय रहता है, बदलेगा नहीं, बदलेगा कौन, केवल DS, अलपांस लिया है, तो समाकलन करना है, integration करना है, अपने को समाकलन करना है, तो E यह आपर क्या है, constant, constant का समाकलन नहीं होगा, तो E यहाँ से बाहर आ जाएगा, इसको अपने ऐसे लिख सकते हैं, 5 is equal to E, close integration S, DS, E क्या है intensity, अगर अपने सभी अलपांसों को add कर दें, जोड दें, तो यह आएगा, close integration S, DS, और यह आजाएगा, समपुर्ण प्रस्ट का समाकलन, S, surface, S लिख सकते हैं, A भी लिख सकते हैं, A यानि area, तो यह अपने पास एक formula बन जाएगा, यहाँ पे, formula यह बन जाएगा, उपर E, close integration S, DS, और DS की value कितनी है, S है, तो 5 is equal to आजाएगा, ES, यानि विदुद छेतर की तीवरता और प्रस्ट की, छेतर फल का जो गुनंद फल है, वही क्या कहलाएगा, विदुद फलक्स कहलाएगा, यह है विदुद फलक्स के अलग लग तीन formula, एक नमर समीकरन, दो नमबर और तीन नमबर, तीनों अपने को याद रखना है, बहुती आसान सा टोपिक, अब आप से पूछे जाए कि विदुद फलक्स कैसी रासी, अदीस है या सदीस, दो सदीस रासियों का अदीस उगनंद फल जब होगा, तो केवल अपने को अदीस रासी ही प्राप्त होगी, य अपने पास एक नमबर, दो नमबर, तीन नमबर, अपने को यूज़ करना है, तीन नमबर का, तो समीकन तीन से हमें क्या करना है, मातरक निकालना है, तो यह आ जाएगा, यूनिट, phi is equal to क्या था, yes, e is equal to क्या होता है, f बटा में q, intensity क्या होती है, intensity of electric field, विदू छेतर में इसलिट किसी आवेस पर लगने वाले बल और आवेस का जोन पात होगा, वो क्या कहलाएगा, विदू छेतर की तीवरता, तो formula यह बन जाएगा, phi का, phi is equal to यह बन जाएगा, f बटा में q into s, या phi is equal to अपने यह लिख सकते हैं, f क्या है, बल, और बल का मातरक क्या होगा, newton, n से लिख सकते हैं, s क्या है, surface, surface यानि एरिया छेतर फल, और छेतर फल का मातरक होगा, meter square, q यहाँ प्रावेश से, अब इसका मातरक क्या होगा, kulam, kulam को अपने c से लिख सकते हैं, तो मातरक क्या बना है, newton into meter square, बटा में, kulam, इसको अपने change भी कर सकते हैं, इसको अपने ऐसे भी लिख सकते हैं, s I परती में, तो 5 is equal to यह लिखेंगे हैं, अपन, newton into meter, into meter, बटा में, kulam, आप देखों, यह newton into meter, न्योटन into meter को अपन क्या लिख सकते हैं, जूल, तो 5 is equal to क्या आएगा, जूल into meter, बटा में, kulam, जूल बटा में क्या होता है, व्यख अपने पड़ा, W is equal to होता है, W बटा में, क्यूप, W क्या है, कारे, और कारे का मातरक क्या होता है, जूल, क्यूँ यहाँ पर क्या है, आप इसका मात्रक क्या है कुलाम, जूल बता में कुलाम क्या होता है, वोल्ट, तो यह मात्रक मन जाएगा, फाई का, फाईसकल टू, अपने पास आएगा, वोल्ट इंटू मिटर, कौन सी पतती में, ऐसा ही पतती में, यही आज का क्यूसन होगा अपना, इस वीडियो 15 नमर वीडियो का जो परसन है कमेंट की रूप में आपको answer देना है परसन ये है कि विदुद फ्लक्स का ऐसा ही पदती में मातरक क्या है तो आपका answer क्या होना ची वोल्ट इंटू मेटर ये आपको लिखना है मातरक हो गया अब अपने विदुद फ्लक्स का जो मातरक है वो है न्यूटन इंटू मेटर स्केर बटा में कुलाम न्यूटन क्या है बल का मातरक है तो बल की विमा क्या होती है ये अपने पड़ी है पहले बल की विमा होती है M1 L1 T-2 इंटू है मेटर स्केर L स्केर आजाएगा बटा में है आवेस और आवेस का विमेस उत्र है T1 A1 सभी को अपने इंक्लूट कर देंगे जोडेंगे तो 5 जकल्टो आएगा अपने पास 5 बराबर M यहाँ पर कितना है 1 है 1 आजाएगा M1 L कितना है 1 है यहाँ पर कितना है 2 है जब आधार समान हो तो गहाँ तो जुड़ जाती है 1 और 2 यह हो जाएगा 3 L 3 हो जाएगा इसके बाद में T यहाँ पर कितना है माइनस के 2 है बटा में कितना है 1 है इसको अपर ले जाएगे तो यह हो जाएगा T माइनस 3 इसके बाद में A यहाँ पर 1 है इसको अपने उपर ले जाएगी तो यह हो जाएगा माइनस तो यह अपना वी में सुतर आ जाएगा चुम्ब किया है विदुद फ्लक्स का फाइज कल टू M1 L3 T-3 A-1 जो अपने को अच्छा डंग से नोट कर लेना है तो अच्छा डंग से समझेंगे अपने ये यूनिट निकाल लिए अब इसकी स्पेशल कंडिशन है नेक्स्ट अपने इसके कंडिशन पढ़ेंगे विदुद फ्लक्स की तीन इस्तितिया है केस फर्स्ट पहली कंडिशन में थीटा का मान जो है वो है जीरो सेकिंड कंडिशन इसमें जो थीटा का मान है केस सेकिंड थीटा इसकल तू है 90 डिगरी और लास्ट कंडिशन है तीन नमबर केस थर्ड थीटा इसकल तू है 180 डिगरी ये तीन इस्तितिया है पहली स्थिति में है कि यदि इसदीस और डिएसदीस प्रसपर एक जिसा में हो जब इसदीस और डिएसदीस प्रसपर एक जिसा में होते हैं अर्थार समानतर होते हैं यानि थीटा का मान जीरो डिगरी होता है तो flex का मान कितना होगा तो यह जो condition है इसके लिए पने diagram यह बना सकते हैं इस परकार से जो first diagram था इस परकार से था कि यह है प्रस्ट प्रस्ट इस परकार से लिया है अपने यहां पर intensity है इस अधीस और इसी point पर इसका अपने L-pass ले लिया डीस अधीस थिटा का मान कितना है? 0 तो 5 is equal to एक फूर्मुला था समिकर नमबर 2 5 is equal to close integration S E सदीस डोटल, D सदीस अगर अपने सदीस अटाएंगे तो यह आएगा close integration S EDS, cos थिटा अब देखो थिटा का मान कितना है? 0 cos 0 का मान कितना होगा? 1 होगा तो 5 का मान यहाँ पर क्या जाएगा? close integration S, EDS E यहाँ पर क्या है? intensity विदू छेतर की तीवरता है जिसका मान नियत रहेगा तो इसको अपने हल करके यह लिख सकते हैं 5 is equal to E, close integration S, DS और DS का integration कितना होता है? यह मैंने आपको बताया S, close integration DS is equal to क्या जाएगा S तो 5 is equal to, 5 is equal to आजाएगा ES यानि इस condition में जो विदूद flux होगा वो होगा, max अधिक्तम होगा और कैसा होगा? positive होगा, दनात्मक होगा यानि जब E सदिस और DS सदिस एक ही दिसा में होते हैं तो विदूद flux का मान कैसा होगा? अधिक्तमक होगा और अधिक्तम होगा अब है condition number 2 second condition कि theta का मान कितना है? 90 degree है इस condition में क्या होगा? जो प्रस्ट होगा वो इस परकार से घूम जाएगा ऐसे ये प्रस्ट अपनी तरफ है प्रेक्सक की और ये है E सदीस यानि विदूचेत्रिती वरता और ये प्रस्ट का अपनी अलपांस लिया है D S सदीस इन दोनों की 20 का जो कौन है वो है theta is equal to 90 degree तो समीक्रन अपनी वापस वोई लगाना है दो number तो 5 is equal to इसको अपन क्या लिखेंगे close integration S E सदीस डोटर D S सदीस इसको अपन ये लिख सकते है close integration S E D S cos theta और theta का मान यहांपर कितना है 90 degree तो 5 is equal to क्या आएगा close integration S E D S cos 90 degree cos 90 का मान हम जानते है cos 90 का मान कितना होगा 0 तो 5 is equal to क्या आएगा close integration S E D S into 0 तो ये value कितनी आजाएगी सुनने आजाएगी यनि ये मान कितना होगा minimum होगा new time होगा ये value कितनी है new time है और ये value कैसा है max है ये अब ये last condition last condition में अपनी क्या करना है theta का मान 160 degree लेना है यनि E सदीस और D Sदीस क्या है एक दूसरे के प्रतिस मानतर है तो इसका diagram अलाएगे अपने इस परकार से बन जाएगा अब ये जो प्रस्ट है ये प्रेक्सक्की और है इस परकार से यहाँ पर है E Sदीस और यहाँ पर है D Sदीस और दोनों के जो बीच का ये कौन है ये कौन कितना है 180 degree है जब E Sदीस और D Sदीस प्रस्ट पर एग दूसरे के प्रतिस मानतर होते है अर्थार ठीटा का मान 180 degree होता है तो समीकरन दो से विदध फ्लेक्स फाइज कल टू क्लोज इंटिग्रेशन S E Sदीस डोट D Sदीस सदीस अपने अटाएंगे तो 5 is equal to close integration S E D S cos theta cos theta का मान कितना है 180 degree तो 5 is equal to close integration S E D S cos 180 degree cos X 180 का मान होता है minus 1 तो 5 is equal to या जाएगा 5 is equal to close integration S E D S into minus 1 या 5 is equal to इसको अपने ये लिख सकते है minus E close integration S D S D S का integration कर देंगे ऐसा जाएगा 5 is equal to minus E S ये एंस्वरा जाएगा ये मान भी कैसा है max है लेकिन रिरात्मक दिशा में है इसको अपने बोलते है परवेसित flux कौन सा flux होगा परवेसित और ये flux कौन सा है निर्गत आउटफूट ये निर्गत flux है और ये है परवेसित flux ये मान कैसा है अधिक्तम है लेकिन कौन सी दिशा में है लिरात्मक दिशा में है तो ये थाज का important topic विदुद फ्लक्स जो complete हुआ अच्छे टेंग से अपने को याद करना है परसन आपको बता दिया गया है कि विदुद फ्लक्स का ऐसा ही पतती में मातर क्या होगा वो आपको कमेंट करना है बताना है मंडे को आपका टेस्ट होगा जिसमें आपको एक नमर वीडियो से लेकर पंदरा नमर वीडियो तक सारे देखने है तो अच्छे लेंग से आप त्यारी करते रहें थैंक्यू धन्यवाद